नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है CompetitionCommunity में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले हफ्ते अपने जितने भी current affairs को पढ़ा है उसका हम एमसीक्यूज डिस्कस करने वाले हैं, इंक्लूडिंग छत्तीसगढ़, यानी कि छत्तीसगढ़ करंट अफेयर भी पोखराज सर के जरिए आपने जो पिछले हफ्ते पढ़ा है उसका भी एमसीक्यूज आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा, आप जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ रहे हैं उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के आधार पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज हम डील करने वाले हैं और ये हर हफ्ते हम डील करेंगे प्रत्येक शनिवार को शाम को सात बजे यह वीडियो आप लोगों को उपलब्ध होगा। तो ध्यान रखिएगा, इस सीरीज से जरूर जुड़िएगा क्योंकि पढ़ता हर कोई है लेकिन बेहतर तरीके से रिवीजन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा क्योंकि कहते हैं ना कि प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, तो जितना प्रैक्टिस आप करोगे आप उतना ही परफेक्ट बनोगे, इसलिए प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है और हर हफ्ते आप एमसीक्यूज और रिवीजन सीरीज से जरूर जुड़िएगा। और आज का जो यह वीडियो है 27 मार्च से लेकर 2 अप्रैल के बीच में आपने जितने भी current affairs को पढ़ा है उनके आधार पे आज हम कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। बार बार मैं बोल रहा हूं और बार बार आप लोगों का नीचे कमेंट भी आ रहा है पीडीएफ को लेकर, हम कहीं भी पीडीएफ उपलब्ध नहीं कराने वाले हैं। Telegram Channel पे पर्टिकुलर वीडियो का पीडीएफ आपको नहीं मिलेगा, पीडीएफ आपको मंथली मैगजीन के रूप में मिलेगा, यानी कि आपने जितने भी टॉपिक्स को पढ़ा, जितना भी कंटेंट आपको डिलीवर किया गया, उन सभी कंटेंट को इस मैगजीन में समाहित किया जा रहा है। और इसके पीछे का उद्देश्य है ताकि आपको एक जगह पे बेहतर सिस्टमैटिक ढंग से कंटेंट मिल पाए, ताकि आप और बेहतर तरीके से पढ़ें। क्योंकि होता क्या है, हर हफ्ते अगर आप बहुत सारे पीडीएफ इकट्ठा करोगे तो बहुत प्रॉब्लम होगा उसको संवारने में, उसको रिवीजन करने में। तो इसीलिए मंथली मैगजीन में ये सारे कंटेंट अवेलेबल होते हैं जितने भी टॉपिक्स आपको पढ़ाए जा रहे हैं। तो आपके पास लिमिटेड रिसोर्स रहेगा, लिमिटेड सोर्स आप घर में रख पा, रख पाओगे और बेहतर तरीके से आप रिवीजन कर पाओगे, बेहतर तरीके से पढ़ पाओगे। तो इस मैगजीन को छत्तीसगढ़ के सभी प्रतिष्ठित बुक्स बुक स्टोर्स पे अवेलेबल है, तो वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं ईजिली और बहुत नॉमिनल प्राइस पे। CompetitionCommunity से जुड़ना चाहते हैं, इसके मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे बेहतर कंटेंट के साथ, हाई क्वालिटी वीडियो लेक्चर्स के साथ आपको बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल कराए गए हैं जहां से आप बेहतर तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रदेश में लागू, यानी कि छत्तीसगढ़ प्रदेश में लागू मनरेगा योजना के तहत सत्य कथन है। क्योंकि आपने स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस पे आप फोकस कीजिएगा, क्योंकि देखो cgpsc का जो ट्रेंड है ना वो हमेशा बदलते रहता है। और मैं बार बार एक बात जरूर बोलता हूं कि cgpsc ना, आप इसे गिरगिट की तरह कह सकते हो कि अपना रंग कभी भी बदल सकता है। कभी बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछेगा, कभी मॉडरेट रखेगा, कभी बहुत हाई लेवल क्वेश्चन पूछेगा। तो आपका तैयारी ऐसा होना चाहिए कि क्वेश्चंस के टाइप किसी भी तरह से क्यों ना हो, आप उसको बहुत बेहतरीन तरीके से और बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएं।
इसीलिए हर तरह के क्वेश्चंस को आप डील करने की कोशिश करना और हर तरह के क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करने की कोशिश कोशिश करना। चलो, पहला जो स्टेटमेंट है प्रदेश में चालू वित्तीय वर्ष यानी कि करंट फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए मनरेगा के तहत रोजगार सृजन यानी कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का लक्ष्य जो है 13.5 करोड़ मानव दिवस से बढ़ाकर 15 करोड़ बहत्तर लाख मानव दिवस हो जाएगा, यानी कि इस पर एक अप्रूवल मिला है। तो पिछले हफ्ते जो आपने पोखरा सर से पढ़ा वो उसमें आपको इस टॉपिक को उन्होंने डील किया था। तो उस आधार पे ये देखोगे तो इस financial year, current financial year 2021-22 के लिए इतना दिवस से बढ़ाकर जो है, यानी कि पिछले साल ये इतना दिवस था, अब जो है इसे कर दिया गया है 15 करोड़ बहत्तर लाख मानक दिवस। इसके डिमांड को देखते हुए, क्योंकि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ आदिवासी स्टेट है और बहुत अधिक मात्रा में जो यहाँ की जनसंख्या है वो रूरल यानी कि इकोनॉमी पे डिपेंडेंट है, तो इसीलिए इसको बढ़ाने की जो मंजूरी है ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से दे दी गई है। तो इसका पहला जो स्टेटमेंट है वो सही है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है इस वर्ष अब तक मनरेगा के अंतर्गत 28 लाख से अधिक परिवारों के करीब इतने लाख श्रमिकों को काम दिया गया है। तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही है, यानी कि पिछले साल आप मनरेगा के तहत में जितने भी लोगों को काम दिया गया, और आपने बार बार पढ़ा भी है पिछले साल कि पूरे प्रदेश भर में मनरेगा के तहत सब सर्वाधिक रोजगार देने के मामले में, मानव दिवस के मामले में छत्तीसगढ़ जो है पहले स्थान पे है। यानी कि जो लक्ष्य दिया गया था उस लक्ष्य से भी आगे बढ़कर छत्तीसगढ़ ने मनरेगा के तहत लोगों को रोजगार दिया, जिसके मामले में छत्तीसगढ़ क्या था, पहले स्थान पे था। तो ये दूसरा स्टेटमेंट भी आपका सही हो जाता है। तीसरा स्टेटमेंट है इस दौरान चार लाख पचहत्तर हजार तीन सौ चौहत्तर परिवारों को 100 दिन से अधिक का रोजगार भी मुहैया कराया गया है। मनरेगा में आपको पता है कि मनरेगा में गारंटी क्या दिया जाता है, प्रत्येक व्यक्ति को 100 दिवस रोजगार देने का, यानी कि साल में 100 दिन जो है उसको मनरेगा के तहत रोजगार दिया जाएगा, ऐसा गारंटी है। लेकिन मनरेगा में एक सेक्शन है, जिस सेक्शन को हम क्या कहते हैं, इस सेक्शन को हम कहते हैं थ्री फोर। और इस सेक्शन के तहत अगर राज्य सरकार चाहे तो मानव दिवस में वृद्धि कर सकता है। और इसी सेक्शन का इस्तेमाल करके छत्तीसगढ़ ने इतने परिवारों को, यानी कि चार लाख पचहत्तर हजार तीन सौ चौहत्तर से अधिक परिवारों को 100 दिन से अधिक का रोजगार दिया है। और इस सेक्शन के तहत जो एक्स्ट्रा फंड लगता है, क्यों लगता है? क्योंकि आप यहां पर क्या कर रहे हो, एक्स्ट्रा डे का रोजगार दे रहे हो, तो ये फंड स्टेट गवर्नमेंट वहन करती है। ठीक, तो ये इस तरह से इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो उपयुक्त सभी, क्योंकि तीनों स्टेटमेंट जो है वो सही है। अब यहां पर कुछ अदर फैक्ट्स में भी आपको याद रखने की आवश्यकता है, जैसे पहला पॉइंट कि ये आखिर मनरेगा है क्या।
ठीक, तो मनरेगा का पूरा नाम आप लोगों को पता है, Mahatma Gandhi national rural employment generation act. ये एक्ट कब पारित हुआ? ये एक्ट पारित हुआ 2005 में, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार मुहैया कराने के लिए एक गारंटी दिया जाता है इस एक्ट के तहत। अब इस एक्ट के तहत में प्रावधान है कि प्रत्येक श्रमिकों को 100 दिन के रोजगार देने की गारंटी प्रदान किया जाएगा। ये दूसरा इसका पॉइंट हो गया। एक पॉइंट याद रखिएगा कि 2005 में जब इस स्कीम को शुरू किया गया तो इस स्कीम का नाम था क्या? नरेगा। लेकिन 2009 में इस स्कीम का नाम कर दिया गया क्या? महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। ठीक है, अब इसका नाम आप बदल गया 2009 में, इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। अब यह योजना जो है वो किस मंत्रालय के तहत क्रियान्वित किया जाता है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। ठीक, इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, इसके द्वारा इसे इंप्लीमेंट किया जाता है। अब जैसे मैंने एक सेक्शन बताया था, वो सेक्शन कौन सा था आपका? 3 4। इस सेक्शन के बारे में याद रखिएगा। 100 दिनों का गारंटी किसके द्वारा दिया जा रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से दिया जा रहा है। लेकिन अगर स्टेट को लगता है कि इसमें वृद्धि करना चाहिए तो स्टेट गवर्नमेंट इस धारा का इस्तेमाल करके वृद्धि कर सकता है, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जितना फंड पर डे के हिसाब से रोजगार के लिए दिया, दे रहा है, लेकिन अगर स्टेट गवर्नमेंट को लगता है कि इसमें इंक्रीमेंट करना चाहिए तो स्टेट गवर्नमेंट बिल्कुल इंक्रीज कर सकता है। जैसे छत्तीसगढ़ में अगर आप देखोगे तो अभी कितना दिया जा रहा था? एक सौ तिरानवे रुपए मजदूरों को दिन भर में जो काम करते थे उसके आधार पर दिया जा रहा था। लेकिन 1 अप्रैल को इसमें एक और अपडेट हुआ। ये अपडेट क्या हुआ? इसमें 11 रुपए की बढ़ोतरी की गई और अब जो है कितना हो गया? आ, सात दो सौ और चार, दो सौ चार रुपए जो है अब श्रमिकों को मजदूरी दिया जाएगा 1 अप्रैल 2022 से। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट एक और है, इसे भी आप अंडरलाइन करके रखिएगा। ये हो गया अगला पॉइंट। इसके बाद एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, इस साल जो बजट प्रस्तुत किया गया है तो जो 2021 और 22 के लिए, हम यूनियन बजट की बात कर रहे हैं ना, जो 2021 और 22 के लिए बजट था उसमें जो संशोधित अनुमान था वो था आपका अंठानवे हजार करोड़ रुपए का। लेकिन डिमांड बढ़ने के बाद भी, मनरेगा का डिमांड बढ़ने के बाद भी इस वर्ष जो है इसमें 25% की कमी की गई है बजट में, और यह बजट लगभग चौहत्तर हजार करोड़ रुपए का इस साल का है मनरेगा के तहत। क्योंकि कोविड नाइन्टीन में बहुत सारे लोगों ने अपना जॉब खोया, बहुत सारे ऐसे दिहाड़ी मजदूर थे जो दूसरे शहर में जाके काम करते थे, लेकिन उन्हें वापस घर आना पड़ा और अब वो मनरेगा के तहत रोजगार प्राप्त करना चाहते हैं। तो फिर भी डिमांड बढ़ने के बाद भी मनरेगा का यहाँ पर बजट में कम किया गया है। तो मनरेगा से रिलेटेड इतने फैक्ट्स को आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि अगर परीक्षा में कहीं से भी प्रश्न पूछता है या फिर कहीं भी अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हो, मनरेगा एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो आप इसका कर सकते हो।
क्लियर। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो है, हाल ही में कौन छत्तीसगढ़ राज्य स्तर पर सबसे अधिक लेन देन करने वाली बैंक सखी बनी है? ये चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। इस तरह से क्वेश्चंस व्यापम और cgpsc दोनों में पूछे जाते हैं और इसलिए ये इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। तो यहां पर हम देखते हैं सबसे पहले कि आखिर ये बैंक सखी है क्या। तो बैंक सखी को समझने से पहले हम यहां पर समझते हैं क्या, राष्ट्रीय आजीविका मिशन। राष्ट्रीय आजीविका मिशन के बारे में आपने सुना होगा। राष्ट्रीय आजीविका मिशन की शुरुआत कब हुई? तो राष्ट्रीय आजीविका मिशन की शुरुआत जो है वो वर्ष 2011 में हुआ, लेकिन इसका विस्तार फिर कब किया गया? 2013 में किया गया। ठीक, अब यहां पर एक पॉइंट और याद रखना कि वर्ष 2016 में इस स्कीम का नाम बदला गया और इस स्कीम के सामने जोड़ा गया दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। ठीक है, यहां पे ग्रामीण छूट गया है तो इसको ऐड कर लो, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। और इसका क्रियान्वयन कौन से मंत्रालय के द्वारा किया जाता है? तो इसका क्रियान्वयन भी कौन सा मंत्रालय? ग्रामीण विकास मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा ही किया जाता है। और इसमें सहयोग कौन करता है? तो इसमें सहयोग करता है इस मंत्रालय को नाबार्ड। इसकी मदद से जो है इसका क्रियान्वयन किया जाता है। आखिर अब राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का उद्देश्य क्या है? नाम से ही क्लियर है कि आजीविका को बेहतर बनाने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में इस मिशन का उपयोग किया जाता है। 2011 में शुरू किया गया था, 2013 में इसका विस्तार हुआ और 2016 में इसका नाम बदला गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। ठीक बात है। और इसी आजीविका मिशन के तहत नाबार्ड की मदद से ही बैंक सखी नामक एक कैंपेन कह सकते हो या फिर एक स्कीम भी कह सकते हो, इसे शुरू किया गया। अब जैसे देख लो, बहुत सारे ग्रामीणों में आप देखते होंगे कि ग्रामीणों को क्या मिलता है, पेंशन मिलता है, सब्सिडीज मिलता है, वृद्धा पेंशन मिलता है, बहुत सारी चीजें गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें मदद किया जाता है, लेकिन वो बैंकिंग सिस्टम के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते हैं। तो घर पहुंच बैंकिंग सिस्टम उनको उपलब्ध कराया जाए, इसीलिए छत्तीसगढ़ में आज से तीन साल पहले जो है बैंक सखी इसी आजीविका मिशन के तहत में शुरू किया गया, ताकि ग्रामीणों को घर पहुंच बैंकिंग सुविधा प्रदान किया जा सके और यहां पर बैंक सखी के माध्यम से महिलाएं भी सशक्त हो सकें, और इसीलिए इसे शुरू किया गया। महिलाएं जाती हैं, जो बैंक सखी होती हैं वो सीधा घर जाती हैं और उनके पैसे जो होते हैं, यानी कि बैंक में जो उनके पैसे होते हैं, जो रकम होता है, उन्हें वो निकाल कर दे देती हैं। अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या था, कौन से छत्तीसगढ़ राज्य स्तर पर सबसे अधिक लेन देन करने वाली बैंक सखी बनी है पिछले एक साल में?
नाम है संगीता खालखो। ये जो है पिछले एक साल में अगर आप देखोगे तो एक करोड़ तीस लाख से भी ज्यादा इन्होंने लेन देन किया है पिछले एक साल में। और इसके अलावा लगभग 525 से भी अधिक इन्होंने सेविंग अकाउंट खोले हैं ग्रामीणों के, और इसीलिए जो है इन्हें सम्मानित भी किया गया है। तो याद रखिएगा, संगीता खालको का नाम बैंक सखी के तहत में आपसे पूछा जा सकता है, यहाँ पे आपसे प्रश्न बन सकता है, तो इनका नाम याद रखिएगा। व्यापम में भी पूछा जाता है, cgpsc में भी पूछा जाता है। क्लियर बात है? आगे चलिए अगला प्रश्न देखिए, फाल्गुन मड़ई मेला के संदर्भ में सत्य कथन है। ये भी छत्तीसगढ़ से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। छत्तीसगढ़ के आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो न्यूज़ में रहता है खासकर आप उसका आर्ट एंड कल्चर तैयार करते जाओ तो मैक्सिमम जो आर्ट एंड कल्चर है ना वो आपका तैयार होते जाता है छत्तीसगढ़ से रिलेटेड। क्योंकि आप ये देखो कभी ना कभी पूरे साल भर में कोई भी फेस्टिवल मनाया तो जाएगा ना, तो अगर आप उसे उसी समय कवर कर लो तो आपका रिवीजन भी बहुत बेहतर तरीके से हो जाएगा, भूलना बहुत मुश्किल होगा और आपको याद भी रहेगा। इसीलिए आप हमेशा current affairs से अपडेटेड रहें और जब भी कोई त्यौहार मनाया जाता है, जब भी कोई सम्मेलन होता है, जब भी कोई फेस्टिवल होता है, जहां से आप आर्ट एंड कल्चर को बहुत बेहतरीन तरीके से कवर कर सकते हो। इसलिए पूरे साल भर रेगुलरली फॉलो किया करें current affairs. एक महीना लास्ट में पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरे साल भर पढ़ें, क्योंकि एक महीना पढ़ने से कुछ नहीं होने वाला, इस बात को आप मानकर चलिए। ठीक, पहला स्टेटमेंट, दंतेवाड़ा के प्रसिद्ध फाल्गुन मड़ई मेला का आयोजन प्रतिवर्ष फाल्गुन शुक्ल षष्ठी के पूर्णिमा तक होता है। फागुन का महीना आपको याद है ना, इसी महीने में होली का त्यौहार मनाया जाता है। अच्छा, हिंदी कैलेंडर के अनुसार पहला महीना कौन सा होता है? तो पहला महीना होता है आपका चैत्र। ठीक, याद रखिएगा हिंदी कैलेंडर में भी बारहों महीने आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हिंदी कैलेंडर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस में हिंदी कैलेंडर का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसलिए उसे भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक, तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट, इस मेले में 700 से अधिक गांव के देवी देवताओं को शामिल किया जाता है और मुख्य रूप से दंतेवाड़ा के क्षेत्र में मनाया जाता है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी आपका सही है। तीसरा स्टेटमेंट, इस मेले में मां दुर्गा के नौ रूपों की पूजा के साथ नौ दिन तक माता की पालकी निकाली जाती है। इस स्टेटमेंट में आप फंस सकते हो, लेकिन ये स्टेटमेंट भी सही है, क्योंकि आपको लगेगा कि यहाँ पे बात हो रहा है फाल्गुन मड़ई मेला की, यानी कि होली के त्यौहार के आसपास की बात हो रही है, इस मेले की बात। लेकिन यहाँ पर दुर्गा पूजा से संबंधित भी, नवरात्रि से संबंधित भी पॉइंट्स आ गए। तो आप ध्यान रखना कि जैसे ही फागुन खत्म होने वाला होता है उसी समय आपका नवरात्रि भी शुरू होता है, यानी कि पूरे साल भर में दो नवरात्रि होते हैं ना, तो इस समय भी एक नवरात्रि होता है। तो इस तरह से ये स्टेटमेंट भी सही होगा, यानी कि इसका आंसर भी ऑप्शन डी होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़े।
आदिवासी बहुल कोंडागांव जिले की महिलाओं ने किस नाम से किसान प्रोड्यूसर कंपनी बनाई है, जिसे हाल ही में भारत सरकार के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम यानी कि ministry of micro small and medium enterprises द्वारा फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए नई दिल्ली में सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जा सकता है, आपको इसका आंसर करना है। ऑप्शन है उड़ान महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी, दूसरा ऑप्शन है सशक्त महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी, तीसरा ऑप्शन है आत्मनिर्भर महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी, या फिर सरोकार महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? उड़ान महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी। कहाँ की ये कंपनी है? तो कोंडागांव की, कोंडागांव की महिलाओं के द्वारा जो है, यानी कि महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा इसका जो है स्थापना किया गया है। इस कंपनी में 10 जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं। ठीक, अब इसके अलावा 30 महिलाओं, महिलाएं जो हैं इस कंपनी की सदस्य हैं और इस कंपनी के द्वारा जो है लगभग 300 से अधिक लोगों को रोजगार दिया जा रहा है। और यहाँ पर आदिवासी जिला, बहुल आदिवासी जिला कोंडागांव में इस कंपनी को स्थापित किया गया है और वहाँ पे अलग-अलग तकनीक से, अलग-अलग, आ, प्रोसेसिंग से यहाँ पर सब्जियों को उगाया जाता है, फलों को उगाया जाता है, विभिन्न प्रकार की कृषि की जाती है और उसका जो एक्सपोर्ट है ना सिर्फ भारत में हो रहा है बल्कि विदेशों में भी किया जा रहा है। और दुबई एक्सपो जो अभी चल रहा है वहां पर वर्चुअली इनके प्रोडक्ट को भी शामिल किया गया, इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इनकी पहचान ना सिर्फ नेशनल रही है बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे भी हो रहा है, तो इसीलिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, उड़ान महिला किसान प्रोड्यूसर कंपनी जिसे हाल ही में ministry of, uh, micro small and medium enterprises के द्वारा हाल ही में नई दिल्ली में सम्मानित किया गया है। अब नई दिल्ली में एक कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया जा रहा था और उस कॉन्फ्रेंस का नाम आप याद रखिएगा क्योंकि उसी कॉन्फ्रेंस के दौरान जो है ये सम्मान इन्हें दिया गया है। उस कॉन्फ्रेंस का नाम है, यानी कि एक सबमिट है, उस सबमिट का नाम है five trillion dollar economy investment business summit 2022 और इसी सबमिट में जो है इन लोगों को सम्मानित किया गया है। क्लियर है? तो इसका आंसर आप लोग को समझ आ गया ना? इसका आंसर जो है वो पहला होगा। ठीक बात। आगे अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्विस ओपन, कुछ दिन पहले ही हमने डिस्कस किया इसे, स्विस ओपन को, और बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश भी की थी। क्वेश्चन है कि हाल ही में स्विस ओपन 2022 का खिताब जीतने वाली पीवी सिंधु, तो सबसे पहले ये याद रखिएगा कि इस खिताब को किसने जीता है? पीवी सिंधु। किस क्रम की भारतीय महिला खिलाड़ी हैं जिन्होंने स्विस ओपन प्रतियोगिता को जीता है? तो ध्यान से याद करने की कोशिश कीजिए, जब मैंने पढ़ाया था मिसलेनियस वाला current affairs तो उसमें मैंने बताया था कि वर्ष 2011 में किन्होंने जीता था स्विस ओपन, जिनका नाम था साइना नेहवाल, इन्होंने पहली बार जीता था और 2012 में भी साइना नेहवाल ने ही स्विस ओपन को जीता था। तो इस तरह से अगर महिलाओं का क्रम देखें तो पीवी सिंधु का दूसरा क्रम है, क्योंकि पहला किनका आ जाता है नाम आपका साइना नेहवाल का। अब यहां पर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा जब हम रिवीजन कर रहे हैं। तो स्विट्जरलैंड के बेसल में यह प्रतियोगिता आयोजन किया गया था और इन्होंने किसे हराया था? तो थाईलैंड के बुसानन को हराया था और यह खिताब इन्होंने जीता। और इस खिताब का पूरा नाम क्या था? तो Swiss open super thirty badminton tournament. और जैसे मैंने आपको बताया कि यह जो है दूसरा खिताब, यानी कि पहला खिताब जो है स्विस ओपन का साइना नेहवाल ने जीता था। पीवी सिंधु से रिलेटेड एक फैक्ट्स मैंने कुछ मिस्टेक कर दिया था, उस मिस्टेक को यहां पर करेक्शन कर लीजिएगा। जो 2020 का टोक्यो ओलंपिक हुआ उसमें पीवी सिंधु ने कौन सा मेडल जीता? ब्रॉन्ज मेडल जीता। तो इसे आप करेक्ट कर लीजिएगा। और इससे पहले 2016 में जो रियो में ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। ठीक है, तो दो बार ओलंपिक पदक भी जीत चुकी है, 2016 में सिल्वर और 2020 में ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता। इसके अलावा पीवी सिंधु पहली ऐसी भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी हैं जिन्होंने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप भी जीता है। और यह बैडमिंटन चैंपियनशिप कौन से साल में इन्होंने जीता है? तो 2020 में बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप का खिताब जो है इन्होंने अपने नाम किया है। 2020 या आई थिंक 2019, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, एक बार आप लोग इसे क्रॉस चेक जरूर कीजिएगा। ठीक, 2020 या 2019 वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप भी पीवी सिंधु ने जीत रखा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। सुजलाम अभियान के संदर्भ में सत्य कथन है। अच्छा, जो भी लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं ना, जो भी current affairs के प्रोग्राम्स आपको अवेलेबल कराए जा रहे हैं, वीक में जितने भी वीडियोस आपको मिल रहे हैं, उन वीडियोस पे अगर किसी भी तरह से कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अपना सजेशन दे सकते हैं। क्योंकि जो भी आपका सजेशन आता है ना, अगर वो सजेशन यूजफुल रहा या फिर हमें लगता है कि उसे इंप्लीमेंट किया जा सकता है तो हम उसे इंप्लीमेंट ज़रूर करेंगे। तो किसी भी तरह से कोई भी सजेशन अगर आप देना चाहते हैं तो खुले मन से आप उस सजेशन को दीजिए ताकि बहुत सारे लोगों को फ़ायदा मिल सके और बेहतर कंटेंट, हम और बेहतर कंटेंट डिलीवर कर पाएँ। ठीक है, तो आप अपना सजेशन हमें ज़रूर देना। ठीक, चलिए अगला है सुजलाम अभियान के संदर्भ में सत्य कथन है। बहुत इंपॉर्टेंट कैंपेन शुरू किया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, इसलिए ध्यान से देखिएगा। पहला, 22 मार्च 2022 को केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा सुजलाम अभियान 2.0 को लॉन्च किया गया। जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। मैंने पहले भी डिस्कस किया था, कुछ दिन पहले ही डिस्कस किया था कि 22 मार्च 2022 को क्या मनाया जाता है, कौन सा दिवस, याद करिए, विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ठीक, और विश्व जल दिवस के अवसर पर ही सुजलाम अभियान 2.0 को लॉन्च किया गया जल शक्ति मंत्रालय और इसके मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, यह अभियान ग्रे वाटर प्रबंधन यानी कि ग्रे वाटर मैनेजमेंट से, यानी कि मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट के लिए शुरू किया गया है, यानी कि इसी के उद्देश्य के लिए किया गया है। तो ये ऑप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और सही है, क्योंकि आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि सुजलाम अभियान किस उद्देश्य के साथ में शुरू किया गया है। तो याद रखिएगा ग्रे वाटर मैनेजमेंट से संबंधित। ग्रे वाटर क्या होता है मैंने आपको पहले भी बताया था पिछले लेक्चर में भी, कि जो भी आप घरों में पानी इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे शॉवर के जरिए, चाहे नल के जरिए या किसी और तरीके से, उस पानी को घर के ही किसी कोने में स्टोर किया जाता है और उसका इस्तेमाल आप अपने व्हीकल को वॉश करने में कर सकते हो, गार्डन में कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो। और इसके लिए सुजलाम अभियान के तहत ही जब सुजलाम अभियान 1.0 को लॉन्च किया गया था, यानी कि 1.1 को लॉन्च किया गया था, कब? अगस्त 2021 में। तो इतने समय में लगभग पूरे देश भर में 10 लाख गड्ढे जो हैं खोदे गए थे ग्रे वाटर मैनेजमेंट के लिए पूरे गांव ग्रामीण क्षेत्रों में। कितना? 10 लाख। अब जो है दूसरा संस्करण का जो टारगेट रखा गया है वो 6 लाख गांवों में जो है वो इंप्लीमेंट करने के लिए सुजलाम अभियान को 2.0 को लॉन्च किया गया, यानी कि 6 लाख गांवों में इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जाएगा। ठीक बात। और इस अभियान का प्रथम संस्करण वर्ष 2021 में शुरू किया गया था, तो ये ऑप्शन भी आपका सही है। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर जो हो जाएगा वो आपका ऑल ऑफ the above, यानी कि उपयुक्त सभी हो जाएगा। ठीक, अगला जो क्वेश्चन है वो है सही सुमेलित कीजिए, यानी कि match the following. Option A है अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस, बी में दिया हुआ है विश्व गौरैया दिवस, सी में दिया हुआ है जल दिवस और डी में दिया हुआ विश्व क्षय रोग दिवस। अब इसको मैच करना है तो हम यहीं पर मैच करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? आपका अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस जो है प्रत्येक मास 21 मार्च को मनाया जाता है। पहली बार कब मनाया गया? 2012 में, क्योंकि प्रश्न इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की शुरुआत कब की गई, इसके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट आता है विश्व गौरैया दिवस। गौरैया एक पक्षी है और इसको संरक्षित करने के लिए प्रत्येक वर्ष जो है विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। और विश्व गौरैया दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 20 मार्च को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब की गई? तो इसकी शुरुआत जो है वो आपका 2010 में किया गया। गौरैया से संबंधित कुछ और अदर्स फैक्ट भी रखिएगा। गौरैया दिवस के अवसर पर 20 मार्च को मनाया गया, इससे रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स भी आप याद रखिएगा। जैसे पूरी दुनिया में अगर आप देखोगे तो पिछले 40 वर्षों में, पिछले 40 वर्षों में अगर आप देखोगे कि पक्षियों की संख्या में, विभिन्न पक्षियों की संख्या में वृद्धि दर्ज किया गया है। लेकिन अगर हम गौरैया की बात करें तो गौरैया के मामले में 60% की कमी देखने को मिली है। और पूरे विश्व भर में गौरैया की जो है 26 प्रजातियां पाई जाती हैं और इस 26 प्रजातियों में से 5 प्रजातियां जो हैं वो भारत में पाई जाती हैं। तो इससे रिलेटेड ये कुछ फैक्ट्स भी याद रखना। और इसी को प्रोटेक्ट करने के लिए जब बहुत बड़ी संख्या में गिरावट देखने को मिली तो वर्ष 2010 में प्रत्येक वर्ष जो है इस साल से विश्व गौरैया दिवस मनाया जाने लगा। ठीक है, विश्व जल दिवस अभी हम जस्ट थोड़ी देर पहले डिस्कस किए, तो ये बहुत सिंपल है, आप भी इसका आंसर कर सकते हो। विश्व जल दिवस जो है आपका 22 मार्च को मनाया जाता है और पहली बार कब मनाया गया? पहली बार 1993 में मनाया गया। और लास्ट बच जाता है विश्व क्षय रोग दिवस, तो ये कब मनाया जाता है? प्रत्येक साल 24 मार्च को मनाया जाता है। इससे रिलेटेड कुछ अदर फैक्ट्स याद रखिएगा। 1882 में क्या हुआ था, रॉबर्ट कोच, इन्होंने टीबी से संबंधित यानी कि क्षय रोग से संबंधित जीवाणु का खोज किया था, जिसके कारक है यानी कि जिसके कारण होता है आपका टीबी। इसी बैक्टीरिया की इन्होंने खोज की थी और इसीलिए जब इनकी शताब्दी मनाई जा रही थी इस खोज का, यानी कि 1992 से जो है प्रत्येक वर्ष ये फैसला लिया गया कि विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाएगा, यानी कि पहली बार विश्व क्षय रोग दिवस जो है वो उन्नीस सौ बयानवे में मनाया गया था। याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा एक्वा मैप के संदर्भ में सही कथन है। एक्वा मैप, आ, ये शायद साइंस एंड टेक वाले पार्ट में हेमंत प्रधान सर डील किए होंगे। आपका स्टेटमेंट 1 है, यह एक नया जल प्रबंधन, इसको काट देना, ठीक, सिर्फ ये, यह एक नया जल प्रबंधन और नीति केंद्र है। एक्वा मैप के अंतर्गत जल प्रबंधन प्रथाओं को देश भर में विभिन्न क्षेत्रों में लागू किया जाएगा। तीसरा ऑप्शन जो है आपका, इसे पूरे देश में लागू किया जाएगा। और ये आपके नीचे स्टेटमेंट है, कौन सा स्टेटमेंट सही है कि केवल 1 सही है या फिर 1 और 2 सही है, 1 और 3 सही है या फिर ऑल ऑफ दिस सही है। इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, 1 और 2 स्टेटमेंट सही है। एक्वा मैप के अंतर्गत में ना वाटर मैनेजमेंट के लिए यानी कि ग्राउंड वाटर को इंक्रीज करने के लिए और प्रॉपर तरीके से जो पानी बर्बाद होते हैं उसे किस तरह से उसे मैनेज किया जा सके, कहां पर पानी का कितना उपलब्धता है, इसलिए एक्वा मैप को जो है इसी उद्देश्य के साथ में शुरू किया गया है। अब इसके अंतर्गत जितने भी जल प्रथा है, जो पुरानी जल प्रथाओं को संचित करने के, के जो भी पौराणिक, आ, जैसे कुआं खोदना हो गया, तालाब खोदना हो गया, इन सारी चीज़ों का भी इस एक्वा मैप, मैप के तहत इंप्लीमेंटेशन किया जा रहा है। अब दूसरा पॉइंट देखो, एक्वा मैप जो जल प्रबंधन है, इस प्रथा को देश के विभिन्न क्षेत्रों में लागू किया जाना है, लेकिन किया नहीं गया है, लागू किया जाना है। तीसरा स्टेटमेंट, इसे पूरे देश भर में लागू अभी नहीं किया गया है क्योंकि ये अभी वर्तमान समय में एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च किया गया है। पायलट प्रोजेक्ट का मतलब क्या है कि यानी कि जब भी किसी स्कीम को लॉन्च किया जाता है तो अगर लगता है कि ये सक्सेसफुल होगा या नहीं, या पूरे देश में ये इंप्लीमेंट होगा या नहीं, तो उसे पहले एक छोटे स्तर पर लागू करके देखा जाता है और जब वहां सक्सेस हो जाता है तो उसे एक बड़े स्तर पर लागू किया जाता है। तो अभी इस एक्वा मैप कैंपेन कह लो या जो भी कह लो, इसे अभी एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च किया गया है। तो इस तरह से ये तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है और ये दोनों जो है सही है। ठीक, चलिए अगला, हाल ही में चर्चा में रहा अफ्रीका की बोमा तकनीक किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन है जीव जंतुओं के स्थांतरण से संबंधित है, यानी कि जीव जंतु को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए संबंधित है ये। दूसरा पशुओं के विकास से संबंधित है, तीसरा वृक्षारोपण से संबंधित है, या फिर चौथा कृषि से संबंधित है। हाल ही के दिनों में अफ्रीका की बोमा तकनीक बहुत न्यूज में रहा। न्यूज में रहने के वजह क्या है? तो अफ्रीका का बोमा तकनीक जो है केवलादेव, नाम सुना है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, इस उद्यान में जो है इस तकनीक का प्रयोग किया गया है। ये केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये राजस्थान में स्थित है। राजस्थान में कहाँ स्थित है? भरतपुर जिले में स्थित है। ठीक, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित और एक चीज याद रखिएगा कि इसे यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया है, पहला, और इसे रामसर स्थल के रूप में भी सूचीबद्ध किया गया है। रामसर स्थल के रूप में भी इसे सूचीबद्ध किया गया है। केवला राष्ट्रीय उद्यान जो है एक मुख्य रूप से पक्षी अभ्यारण्य है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। केवलादेव से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं क्योंकि ये वो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आता है, रामसर स्थल में भी आता है, बहुत ही महत्वपूर्ण पक्षी अभ्यारण्य है, तो इस तरह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अफ्रीका की बोमा तकनीक जो कि जीव जंतुओं के स्थानांतरण से संबंधित है, इस तकनीक का इस्तेमाल इस राष्ट्रीय उद्यान में हाल ही में किया गया है, जिसका अनुमोदन नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की तरफ से भी किया गया है। बोमा तकनीक के जरिए चीतल या फिर चीता या हिरण, इनको जो है एक स्थान से अगर इधर उधर भटक जाते हैं या कहीं और रहते हैं तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफर करने के लिए, इनके स्थानांतरण करने के लिए इस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़े। अगला है दुस्तालिका नामक युद्ध अभ्यास भारत किस देश के साथ मिलकर आयोजित करता है? जापान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान या फिर तुर्कमेनिस्तान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा उज्बेकिस्तान के साथ में मिलकर भारत जो है दुस्तालिक नामक युद्धाभ्यास जो एक सैन्य अभ्यास है वो करता है। यहाँ पर कुछ और सैन्य अभ्यास हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। जैसे गरुड़ शक्ति इंडोनेशिया के साथ भारत आयोजित करता है, Ekuverin Maldives, hand in hand चीन, bold Kurukshetra Singapore, Mitra Shakti Sri Lanka, nomadic elephant Mongolia, Shakti France, Surya Kiran Nepal और इसके अलावा युद्धाभ्यास संयुक्त राज्य अमेरिका। ये कुछ सैन्य अभ्यास हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, जहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, इसके बारे में याद रखिएगा।
ठीक, तो ये कुछ सैन्य अभ्यास के अलावा उज्बेकिस्तान के साथ में भारत यह सैन्य अभ्यास कर रहा है, तो उज्बेकिस्तान या फिर उज्बेकिस्तान का लोकेशन भारत के लिए उस देश का इंपॉर्टेंस क्या है, या फिर उस क्षेत्र के लिए भारत का इंपॉर्टेंस क्या है, और उस क्षेत्र में कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लोकेशन है जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है, ये भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें कि उज्बेकिस्तान का लोकेशन क्या है, तो उज्बेकिस्तान को आप कह सकते हो मिडिल ईस्ट एशिया, यानी कि आप इसे सेंट्रल एशिया का भी एक पार्ट मान सकते हो, एक देश मान सकते हो, आप इसे मिडिल ईस्ट एशिया में भी कह सकते हो। मिडिल ईस्ट एशिया में कौन-कौन से कंट्रीज आ जाते हैं, जैसे ईरान, इराक, जॉर्डन आ जाता है, सऊदी अरब आ जाता है। ऊपर में ये पूरी तरह से सेंट्रल एशिया के पार्ट हो जाते हैं, जैसे तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, अफगानि अफगानिस्तान नहीं, अफगानिस्तान को आप मिडिल ईस्ट एशिया कह सकते हो। ठीक है, तो ये सेंट्रल एशिया के कंट्रीज आ जाते हैं। अब यहाँ पे ये है आपका उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान के आसपास तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, ये सब सारी कंट्रीज आ जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जो लोकेशन है उसके बारे में याद रखिएगा, जैसे यहाँ पर है कैस्पियन सी। कैस्पियन सी जो है एशिया और यूरोप को अलग करता है। कुछ और सी जो है एशिया और यूरोप के बॉर्डर को अलग करता है, जैसे एक हो गया कैस्पियन सी। इसके अलावा यहां पर अगर आप देखोगे तो ब्लैक सी भी जो है, जिसके बारे में हमने कुछ दिन पहले भी पढ़ा था, बहुत डिटेल में पढ़ा था, रूस और यूक्रेन का जब संघर्ष चल रहा है तो उसमें भी हमने ब्लैक सी के बारे में पढ़ा था। तो ब्लैक सी भी जो है एशिया और यूरोप के बॉर्डर को जो है वो अलग करता है। इसके अलावा मेडिटेरियन सी भी बहुत न्यूज में रहता है और मेडिटेरियन सी के बारे में भी हम लगातार पढ़ते रहते हैं, यहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मेडिटेरियन सी भी एक ऐसा सी है, इसके आसपास की कंट्रीज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इसराइल है, टर्की है, ये सब सारी कंट्रीज आ जाते हैं। और यूरोप की तरफ चले जाएं तो हम ग्रीस आ जाता है। तो ये भी अगर आप देखोगे तो ये भी जो है आपका एशिया से जो है यूरोप को अलग करता है मेडिटेरियन सी भी। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सी यहां पर और आ जाता है रेड सी। रेड सी यानी कि लाल सागर जो है आपका एशिया से अफ्रीका को अलग करता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट लोकेशंस आपको याद होना चाहिए। पर्शियन गल्फ यहां पर आपका आ जाता है, ये भी आपको याद होना चाहिए। अब देखो ये मिडिल ईस्ट एशिया है ना, ये भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आप जैसे देखोगे भारत के यहाँ पे कुछ कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स के बारे में जब आप, तो ये आपका यहाँ पे ईरान आ जाता है, ठीक, ये यहाँ पे ईरान है। अब ईरान में ही भारत क्या कर रहा है, ईरान में भारत जो है इस तरफ चाबहार नामक पोर्ट का निर्माण कर रहा है, ताकि ये मिडिल ईस्ट एशियन कंट्रीज में जो है अपने ट्रेड को बढ़ा सके और अपने सिक्योरिटी को जो है वो भी बूस्ट कर सके, यानी कि इन क्षेत्रों से कनेक्टिविटी को भी बढ़ा सके। तो इसलिए यहां पर चाबहार पोर्ट का निर्माण भारत ईरान में कर रहा है। और इसके अलावा अफगानिस्तान तक भी पहुंचने में ये पोर्ट जो है बहुत मदद कर सकता है और इन कंट्रीज से ट्रेड को भी बढ़ा सकता है। तो इस तरह से इनके कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस के बारे में आपको पता होना चाहिए, इन कंट्रीज के महत्व के बारे में आपको पता होना चाहिए, भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है इस बात को भी पता होना चाहिए। जब आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ोगे तो ये सब सारी चीजें वहां पर बहुत काम आएगा। ठीक, चलिए अगला और लास्ट क्वेश्चन है, rooftop solar programme phase two के तहत कितने मेगावाट रूफटॉप सोलर क्षमता वृद्धि का लक्ष्य जो है वो निर्धारित किया गया है। Rooftop solar programme phase two, अब इसके तहत कितना मेगावाट का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, तो आंसर होगा आपका 4000 मेगावाट तक। सबसे पहले रूफटॉप सोलर प्रोग्राम है क्या, तो रूफटॉप सोलर प्रोग्राम के तहत में अपने घर के ऊपर यानी कि छत के ऊपर में आप सोलर प्लांट लगा सकते हैं और सोलर एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। उस सोलर एनर्जी का इस्तेमाल आप अपने घरों में भी कर सकते हैं और ग्रिड के जरिए इसे कनेक्ट करके बेच भी सकते हैं। इससे आप इनकम भी कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने घर में भी इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं। आपको पता है भारत में सोलर एनर्जी के क्षेत्र में बहुत ही बेहतरीन कार्य किया जा रहा है, पूरी दुनिया सराह रही है। तो उसी में से एक प्रोग्राम है रूफटॉप सोलर प्रोग्राम फेज टू, इस जिसके तहत लक्ष्य रखा गया है कितना, 4000 मेगावाट। अब इसके कुछ और अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखोगे तो इसमें से 3162 मेगावाट जो है वो घरों के लिए एलोकेट किया गया है। किस मंत्रालय के द्वारा? नवीन और नवीनीकरण मंत्रालय यानी कि न्यू एंड रिन्यूएबल मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक है, और इस योजना का जो क्रियान्वयन है इसी मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है। अब इस योजना के तहत अगर आप अपने घर में तीन किलोवाट तक के सोलर प्लांट को लगाते हो तो इसमें 40% का जो सब्सिडी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाएगा। और इस आ, सब्सिडी को क्या कहा जाता है? सी एफ ए यानी कि सेंट्रल फाइनेंस असिस्टेंट। तो अगर आप तीन किलोवाट तक का लगाते हो तो 40% तक सब्सिडी जो है सी एफ ए के तहत आपको सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दिया जाएगा। लेकिन अगर तीन किलोवाट से लेकर 10 किलोवाट तक की क्षमता का सोलर प्लांट अगर आप लगाते हो तो ये जो सी एफ ए है आपको 20% मिलेगा टोटल बेंचमार्क कैपेसिटी का। ठीक है, यहां तक बात समझ आ गई। रूफटॉप सोलर प्रोग्राम क्या है ये बात समझ आ गई। अब देखो, जैसे मैंने बोला कि वैश्विक लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर सोलर एनर्जी में भारत बहुत ही बड़ी भूमिका निभा रहा है। कुछ दिन हमने पहले ही पढ़ा था किसके बारे में, one sun one world one grid के बारे में। इसका विचार भारत ने 2018 में रखा था और अब 2022 में कॉप 26 का आयोजन किया गया।
सॉरी ये 2000 ना आई थिंक 21 के अंत में, हाँ दिसंबर में कॉप 26 का आयोजन किया गया, यानी कि पर्यावरण सम्मेलन का जो 26वां बैठक था वो आयोजित किया गया कहाँ? ग्लासगो में। ग्लासगो में जो है कॉप 26 का बैठक किया गया और वहीं पर one sun world one world one grid की जो अवधारणा है उसका विस्तार कैसे किया जा सकता है, ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विस्तृत रूप से रखा, क्योंकि ये इंडिया का प्लान है, इंडिया का विचार है। ठीक, इसके अलावा इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भी गठन किया गया कब? कॉप 21 की मीटिंग में, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 का जब सम्मेलन हो रहा था, कहाँ हो रहा था? पेरिस में। कौन से साल में हो रहा था? 2015 में, जब Paris climate agreement change sign किया गया था, उसी वक्त कॉप 21 की मीटिंग में इंटरनेशनल सोलर अलायंस के गठन की भी बात की गई। और ये पहला एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? भारत में है। भारत में कहाँ? गुरुग्राम में। और किसकी मदद से इस अलायंस का गठन किया गया? तो फ्रांस की मदद से इस अलायंस का गठन किया गया। और इस वक्त 121 देश जो हैं इस अलायंस के मेंबर हैं। तो सोलर एनर्जी के क्षेत्र में भारत जो है पूरी दुनिया को आज के समय पे आप कह सकते हो कि लीड कर रहा है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आप ध्यान रखिएगा। सारे जितने भी टॉपिक्स मैंने बताया और आसपास की चीजें जितना भी बताया उन सबको आप ध्यान रखिएगा। ज्ञान का विस्तार होगा, क्वेश्चंस बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाओगे, बहुत सारे डायमेंशंस आपके खुलेंगे। और बहुत ज़्यादा डायमेंशंस अगर आपके खुलते हैं तो अलग-अलग डायमेंशन से भी क्वेश्चंस, एक टॉपिक का अलग अगर अलग-अलग डायमेंशन से क्वेश्चन पूछता है तो भी आपसे क्वेश्चन बनेगा। मेंस का एग्जाम में लिख रहे हो तो भी फायदेमंद रहोगे इन टॉपिक्स का वैल्यू एडिशन करने में, इन टॉपिक्स के आधार पे। ठीक, तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, और ध्यान रखिएगा कि पीडीएफ जो है वो मैगजीन में ही अवेलेबल होगा। तो इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.